धूरकी प्रखंड कार्याले में बिर्सा हरित ग्राम योजना के फायदे और लाव के बारे में किसानों को दिया गया परसिक्षन कनिये अभियंता परमेंदर बिश्चो कर्मा वज्जे एसल पीएस के कर्मी द्वारा बिश्टरी तुरूप से प्रसिक्षन में किसानों को जानकारी दे कर जागरूप किया गया इस दवरान प्रभारी बीबियों ने ग्रामिनों को बताया कि बिर्सा हरित ग्राम योजना मनरेगा की वो राज्य सरकार की सबसे महत्तोपून और महत्तोकांक्षी योजना है उन्होंने किसानों को बताया कि जार्खन सरकार द्वारा राज्यक ग्रामिन किसानों को लाप प्रदान करने हेतू और उनकी आयमे बृध्धी करने के लिए बिर्सा हरिद ग्राम योजना को शुरू किया गया है वहीं जार्खन सरकार द्वारा बिर्साहरिद कराम योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश राज्य के ग्रामिन किसानों को फलदार पौध्धे उपलब्ध कराना है ताकि राज्य भर में किसानों की आयमे बृध्धी हो सके और उनको लाभ मिल सके वहीं किसानों को बताये गया कि सरकार द्वारा की गई इस पहल के माध्यम से किसानों को आत्म निर्भर योग सरशक्त बनाये जा सकेगा और किसान अपने पैरों पर खड़े होकर अपनी आजिविका को सुचारू रूप से चला पाएंगे इस दोरान सभी पंचायत के मुखिया, पंचायत सेवक, रोजगार सेवक एवंग सभी मन्रेगा कर्मी इस परसिक्षण में शामिल थे आज किस चीच का परसिक्षण क्या जा रहता है? किस तरह उसका देखभाल करना है? किस तरह उसमें दवा मिलाना है, गड़ा भरना है? इस पर विश्थित चर्चा किया गया और मंडेगा के तहद जो भी भुगतान से समन्धी जानकारी थी, सभी को बताया गया किस तरह से उनको भुगतान मिलेगा? कब घिरान करना है, कब पौधा लगाना है, कब उसमें कैसे किस तरह से पटवन करना है? बगवानी सहित सभी लावकों को बिस्तित रुप से इसका प्रसिक्षन देते हुए बताया गया 23 अगस्त को डीडी सी कार्याले में हम लोगों के द्वारा वहाँ पर प्रसिक्षन कारेक्राम आयोजित किया गया था विर्षाहरिद योजना के लिए और जिसके उपलक्ष में आज प्रतिक प्रकंट में एक दिवस्तिय कारेसाला आयोजित करना था जिसके तहत आछ हम लोगों ने धूर की प्रकंट में करा और आज का जो प्रस्टिक्षन में मुख्यता रहा जो हम लोगों का लाभुकों को जागुरुट करना और यहां के लोग जो विर्षा हरित योजना में जो नहीं लेना चाहते तो उन लोग के बारे में विशेस रूप से बताया गया ताकि लावोग ज्यादा से ज्यादा इस सलावान भी थो